एक बार कोल्हापुर स्टूडियो में गए, जयप्रभा स्टूडियो में, तो सबका नाम इंग्लिश में लिखा था। तो बोले ये हमारी भाषा में अच्छे शब्द हैं। उन दिनों एक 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 रोल ऐसा छोटा मिलता था, इसलिए मैं ना बोला। फिर 96 में मेरे पास एक कहानी आई जिसका नाम था sarfarosh, और वो मेरा मेरे भाई भी थे राजेश उसमें, जिनका देहांत हुआ, जो रस रंगीला में पक्या का रोल किया था जिन्होंने। चार दिन तो कोमा में था। I lost my eyesight, उन्नीस दिन तक मुझे कुछ दिखाई नहीं देता था। ये मेरा पुनर्जन्म है। और डेढ़ साल मैं लेटा रहा क्योंकि मेरे पास तो काम नहीं था, मेरा बैंक बैलेंस कम्प्लीटली ज़ीरो। मूवी में, फिल्म चित्रपट सृष्टि में मेरी शुरुआत पहले से उन्नीस सौ नब्बे में ही एक हूँ खुशी खुशीलाल नाम की फिल्म थी। संजीव शाह जो मिर्च मसाला के ये थे संकलनकार, मतलब एडिटर जिसे कहते हैं, संकलक। तो उन्होंने, देखो कितना अच्छा शब्द है, एडिटर को संकलक, डायरेक्टर को दिग्दर्शक जो दिशादर्शक, मेकअप को रंगभूषाकार, ओके, ए, जो ये हैं अपने जो बैक स्टेज में काम करते हैं जिसको स्पॉट बॉय बोलते हैं, उन्हें नेपथ्यकार बोलते हैं, ओके। वो नेपथ्य यानी जो सेटिंग वाले होते हैं, हैं उन्हें नेपथ्य कहते हैं। फिर जो हमारे आ, आ, क्या बोलते हैं, ड्रेसमैन जिसको कहते हैं, आज जिसे डिज़ाइनर कहते हैं, तो उस डिपार्टमेंट का नाम कपड़े पट ऐसा दिया था, कपड़ा पट। तो ये सारे नाम किसने दिए आपको मालूम है इस इंडस्ट्री को? ये सावरकर जी एक बार कोल्हापुर स्टूडियो में गए, जयप्रभा स्टूडियो में, तो सबका नाम इंग्लिश में लिखा था। तो बोले ये हमारी भाषा में अच्छे शब्द हैं, तो उन्होंने ये शब्द जो हैं ये हमें दिए। अब ये इतिहास है, ये तो सच है, तो इसलिए ये सारे शब्द निकलते हैं मेरे मुँह से। तो नब्बे में मेरी जो संकलक यानी एडिटर से ये सारा निकला, आ, वो थे संजीव शाह। और संजीव शाह जी ने एक फिल्म बनाई थी हूँ खुशी खुशीलाल, उसमें मुझे एक किरदार दिया था। तो मैं आ, मेरे साथ दिलीप जोशी थे, रेणुका शहाणे और मैं। मुझे लगता है हम तीनों की शायद आ, मैं अगर भूल नहीं कर रहा हूँ तो पहली फिल्म होगी।
नब्बे में। रेणुका जी के बारे में मुझे नहीं पता, पर दिलीप जी और मेरी तो पहली फिल्म है। उसके बाद मुझे जो भी फिल्में आई वो आ, बहुत ही एक सीन की, दो सीन की। फिर और मैं क्या होता था कि रंगमंच के लोगों को एक सीन के लिए बुलाया जाता था, फिर इतना सा रोल है, मैंने कहा वो भी एडिट में कट जाएगा, कहाँ जाएगा मालूम नहीं। तो अगर कुछ अच्छा पात्र है या अगर कथा को कहीं पर भी वो उपयोगी है या कथा को कहीं पर भी वो आ, वो वो मोड़ अपना बना लेता है अलग तरह का कथा का, तो भी वो रोल करना मैं उचित समझता। लेकिन उन दिनों जो भी रोल आते थे और थिएटर वालों को ऐसे ही रोल मिलते थे, क्योंकि आज ओटीटी या एक कथा या जैसे बोलते हैं जिसे आ, हमारी मिट्टी की जो कहानियाँ बनने लगी, जिसमें आ, सिर्फ जिसे हम महानायक कहते हैं, सुपरस्टार कहते हैं, हाँ, अति तारक कहते हैं जिसे सुपरस्टार, तो वैसे सुपरस्टारों की आवश्यकता न हो ऐसी कहानियाँ अब बनने लगी हैं। क्योंकि अभी लोगों को चाहे वो तारक तारकाएँ हों या सुपरस्टार हो या एक्टर हो, लेकिन अगर आपकी कहानी में बात है, जिसे हम कहते हैं कि भाई बात है कि सत्व है क्या, हाँ, सब्सटेंस है क्या, तो सब्सटेंस को इम्पोर्टेंस है। कथा सब्सटेंस ओरिएंटेड है, सत्वशील है, उसमें बात है, तो बात आज बनती है और वो फिल्म लोग पसंद करते हैं। कोई भी हो उसमें बात, कहानी अगर सशक्त है, जो साठ से लेकर अस्सी तक मैं पुनः एक बार राजेश्री और इस तरह के प्रोडक्ट ऋषिदा या उस प्रकार के जो निर्देशक रहे, वो उन दिनों इसी मिट्टी की कहानी बनाते थे, इसी कल्चर को लेकर इस कल्चर की कहानियाँ बनाते थे। और वो हीरो हीरोइन या वो कथा, वो कथा हमारे समाज में आसपास में बनी हुई या उसे उसे हम हमारी कहानी मानते थे, इसीलिए क्योंकि वो हमारी मिट्टी की कहानियाँ होती थी। ओके, तो मुझे लगता है कि आज वो दौर आ चुका है, इसलिए आज हमको और हम जैसे लोगों को आज मुख्य धारा में बहुत, उन दिनों एक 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 रोल ऐसा छोटा मिलता था, इसलिए मैं ना बोला। फिर 96 में मेरे पास एक कहानी आई जिसका नाम था sarfarosh, और वो मेरा, मेरे भाई भी थे rajesh उसमें, जिनका देहांत हुआ, जो रस रंगीला में पक्या का रोल किया था जिन्होंने, मेरे से 3 साल छोटे थे और 29 साल में उनका एक्सीडेंट हुआ। मेरा ही नाटक देखने आ रहे थे, गांधी विरुद्ध गांधी, और उनका बीच में ही एक मोटर बाइक एक्सीडेंट में देहांत हुआ। और शायद आप लोगों ने फिल्में देखी होंगी, बहुत ही बेहतरीन अदाकार थे वो, एक्टर थे। आज होते तो शायद कुछ और ही होता, बट खैर ऊपर वाले के हमारे प्रारब्ध में नहीं था उनको देखना। आ, तो वो, वो भी थे उस फिल्म में। और तो वो जॉन मैथ्यू माथन जी वो प्ले भी देखने आए थे, तो उन्होंने मुझे एक रोल ऑफ़र किया। मैंने कहा जॉन साहब ये रोल मेरा एक कट जाएगा, पता नहीं चलेगा। नहीं बोले अच्छा रोल है, आप करो, ऐसा मत करो, मुझे मालूम है कि आप नाटक में हरीलाल का पात्र निभा रहे हैं, इतना बड़ा रोल तो है नहीं, बट जो भी है आप करो, आप, आपने करना चाहिए। तो फिर मेरे भाई ने भी मुझे कहा, फिर मैंने वो रोल किया जिसमें आमिर खान थे, और वो फिल्म सुपर डुपर हिट रही, sarfarosh जिसका नाम है, उसमें भज्जू का रोल किया था। तो वो मेरा एक, एक रिक शॉट है, वो सबको याद है आज। वो ऐसे कि तेरे भाई को बोलना हमारे पुलिस स्टेशन में हाजिरी, नहीं तो उड़ा देंगे करके वो उसको धक्का मारता हूँ। वो शॉट आज भी लोगों के जहन में है। तो बहुत ही अप्रतिम फिल्म बनाई थी उन्होंने, और बहुत मतलब आज भी वो 15 अगस्त और 26 जनवरी को अचूक दिखाई जाती है, हमें दिखाई देती है फिल्म, और आज भी लोग उसे याद करते हैं। सब लोग थे उसमें, बहुत माहिर एक्टर थे सारे। तो उसके बाद मेरी जो शुरुआत हुई, फिर उसके बाद में देवदास, फिर बीच में भी मुझे पुलिस इंस्पेक्टर के काफ़ी रोल आए। मैंने कहा नहीं भाई, वो मेरे को, मुझे वो सारे कपड़े सिला के नहीं रखना है, एसपी, एसीपी, डीसीपी, ऐसे वो इंस्पेक्टर वाला थप्पा बैठ जाएगा। फिर चला, फिर उसके बाद में सिलसिला चला। फिर 2001 में मैं बीमार पड़ा, मुझे स्ट्रोक हुआ, मैं लगभग सवा डेढ़ महीना था लीलावती अस्पताल में। वो देवदास के ही समय में उसके शूटिंग के दौरान ही मैं बीमार पड़ा था, और मैं चार दिन तो कोमा में था। I lost my eyesight, उन्नीस दिन तक मुझे कुछ दिखाई नहीं देता था। ये मेरा पुनर्जन्म है। और डेढ़ साल मैं लेटा रहा और उसके बाद, और उन दिनों तक मेरी पत्नी ने मेरे कुटुंब को संभाला। उन्होंने काफ़ी ट्यूशन्स वगैरह शुरुआत की, क्योंकि मेरे पास तो काम नहीं था। मेरा बैंक बैलेंस कम्प्लीटली ज़ीरो, एकदम ज़ीरो हो चुका था, कुछ नहीं था। और बस उसके बाद दो दो हज़ार तीन में मुझे टेलीविज़न एक सीरीज़ मिली, जो मेरे सिर्फ चार दिन का काम था, जिसका नाम था kehta hai dil. वो थी रोनी स्क्रू वाला जी की कंपनी थी जी, उनकी आ, आ, उनकी कंपनी की थी मेरे को लगता है, हाँ। और बड़ी प्रचलित हुई, मैं था तो मुझे चार दिन के लिए बुलाया, लेकिन फिर वो इतने एपिसोड तक चला कि वो कहानी, मैं विलन था उसमें, और बस वो उस, और मैं मेन हो गया, मेरा परिवार आ गया, फिर गुरुशाह कपूर और मैं साथ में। मुझे लगता है टेलीविज़न इतिहास में सबसे बड़े टीआरपी, मतलब सोलह पॉइंट समथिंग, सत्रह पॉइंट समथिंग ऐसा टीआरपी, वो वीकली ट्वाइसली सीरियल थी, जिसको खैर ये टीआरपी पीआरपी को मैं नहीं मानता, ये पूरा बनाया गया तंत्र है, झूठ है वो, कपोल कल्पित, बट खैर वो उन दिनों माना जाता था क्योंकि मार्केटिंग का एक बहुत बड़ा भाग होता था वो, उन्होंने ही बनाया हुआ। तो वो उन दिनों वो कहते थे कि ये सबसे बड़ा टीआरपी है। बस फिर उसके बाद हंगामा, हलचल, फिर priyadarshani जी के साथ बारह फिल्में की।